नमस्कार प्रिय मित्रों, फिर एक बार बहुत बहुत स्वागत है DSR_ZONE में। एक लौंग चबा लेना मित्रों, रूठा हुआ इंसान, नाराज इंसान, कोई भी ऐसा व्यक्ति जो आपसे बात नहीं कर रहा, आप किसी से प्रेम करते हैं, वो आपसे दूर जा रहा है, इस सरल से उपाय को कर लेना जो आज हम आपको बता रहे हैं, हमेशा के लिए आपसे बंध जाएगा, आपसे जुड़ा रहेगा, कितनी ही नाराजगी हो खत्म हो जाएगी। बहुत ही खूबसूरत सा उपाय है, एक ही बार का उपाय है, बहुत सरल है, कुछ भी विशेष आपने इसमें नहीं करना, सिर्फ एक लौंग लेनी है, साबुत लौंग, अखंडित, टूटी हुई ना हो, लेनी है और एक जगह पर बैठ जाना। उपाय की क्रिया किस प्रकार से करनी है इसे आप बड़े ही ध्यानपूर्वक सुनें। बहुत काम का उपाय है मित्रों, इसे कर लेंगे आप पा सकेंगे अपने प्यार को, वो भी सिर्फ अभी के लिए नहीं, पूरी जिंदगी यूं समझ लीजिए वो करेगा आपकी गुलामी। जो नाराज है तड़पेगा, बेचैन होगा आपके लिए, खुद आएगा चलकर आपके पास, मांगेगा माफी, और जब तक आप उसे माफ नहीं कर दोगे तब तक गिड़गिड़ाता रहेगा। उपाय इस प्रकार से है मित्रों, आपने क्या करना है, जैसा कि बताया, एक साबुत लौंग ले लेनी है, एक स्थान पर बैठ जाना है, जहां आप बैठेंगे कोई भी कपड़ा आसन बिछा लें, आप पालती मारकर चौकड़ी मारकर बैठेंगे और उपाय शुरू करने से पहले स्नान कर लेंगे। यदि स्नान नहीं कर सकते किसी कारणवश तो अपने हाथ मुंह पैर अच्छे से धोकर तब आप बैठें। और उपाय को मित्रों पूरे विश्वास पूरे यकीन से करें। जितनी तन्मयता, जितने विश्वास के साथ आप उपाय करते हैं, उतना ही प्रबल तरीके से वो आपके लिए कार्य करता है। आपने क्या करना है, आप उपाय के लिए बैठ गए, लौंग लेनी है, उस लौंग को आपने अपने उल्टे हाथ की हथेली पर रखना है और उसके ऊपर अपने सीधे हाथ का अंगूठा छुला देना है। अंगूठा छुलाकर आपने क्या करना है, सबसे पहले सात बार उस व्यक्ति का नाम लेना है जिसके लिए आप इसे कर रहे हैं। औरत हो, आदमी हो, यानी स्त्री हो, पुरुष हो, आप किसी के लिए भी कर सकते हैं और कोई भी कर सकता है। शादीशुदा जोड़ा हो या premi_premika हो, कोई साथी हो, कोई मित्र हो, कोई भी किसी के लिए भी कर सकता है। किसी को भी वापस पाने के लिए, उसके दिल में अपने प्रति प्यार जगाने के लिए कर सकता है। अब आपने क्या करना, जो लौंग है उस पर आपने अंगूठा रखा हुआ है, सात बार नाम लिया, आंखें आपकी बंद रहेंगी। अब आपने क्या करना है, सात बार ही एक छोटा सा mantr बोलना है।
ओम हित्राय वश्यम, ओम हित्राय वश्यम, ये आप मंत्र बोलेंगे। और मंत्र जैसे आपने एक बार बोला उसके बाद उस व्यक्ति का नाम लेंगे जिसके लिए भी आप ऐसे कर रहे हैं, उसका पहला नाम, मुख्य नाम आपने लेना है। सात बार जब आपने मंत्र बोल लिया उसके बाद आपने क्या करना है, वो लौंग अपने सीधे हाथ पर पकड़ लेनी। अंगूठा आप तब तक नहीं हटाएंगे जब तक मंत्र और नाम पूरा नहीं बोल लिए। उसके बाद आपने ये लौंग सीधे हाथ पर उठा लेनी है और इस लौंग को चबा लेना है। अब आप क्या करेंगे, उस स्थान से खड़े हुए आपने एक बड़ा इसमें काम विशेष तौर पर करना है। जब आपने ये उपाय कर लिया, आप जिस भी कपड़े आसन पे थे उसे एक तरफ कर दें, उसे ठीक से कहीं और जहाँ भी थी पहले उसकी जगह वहाँ पर संभाल दें। उसके बाद आपने क्या करना है, तीन घूंट पानी पीना है। और तीन घूंट पानी जब आप पिएंगे, हर बार एक घूंट पीने के बाद उस व्यक्ति को याद करके उसका नाम लेंगे जिसके लिए आप इसे कर रहे हैं, और तीनों बार ऐसा ही करेंगे। और जो पानी शेष रह जाए उस पानी को आपने घर से बाहर कहीं भी साफ स्थान पर गिरा देना। मित्रों, ये उपाय आप कर लेंगे और आप देखेंगे आपका प्यार आपके पास लौट आएगा हमेशा के लिए। और अगर आप एक तरफा भी किसी से प्रेम करते हैं तो भी आप इस उपाय को कर सकते हैं। आशा करते हैं मित्रों उपाय आपको ठीक प्रकार से समझ में आ गया होगा। अब मुलाकात होगी अगली वीडियो में। अपना ख्याल रखें, खुश रहें। नमस्कार।